तो जी हाँ प्यारे छात्रों, आपका स्वागत है आज के एक और जबरदस्त और धमाकेदार वीडियो पर। यहाँ पर मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ trimasik pariksha 2022-23 का कक्षा बारहवीं का आपका भौतिक शास्त्र का आपका बहुत ही डिमांड वाला पेपर, क्योंकि सबसे पहला पेपर आपका त्रैमासिक एग्जाम में आपका भौतिक शास्त्र का होने वाला है। और भौतिक शास्त्र का पेपर एक ऐसा पेपर है कि यदि आपने यहाँ पे इसे अच्छे तरीके से समझ लिया, आपने इसे याद कर लिया, तो आपके 70 में से 70 नंबर आएंगे, आपके एक भी नंबर कम नहीं आएंगे। तो आपके डिमांड पर मैं यहाँ पे आपका केमिस्ट्री का पेपर तो आपको मैंने ऑलरेडी दे दिया। अब यहाँ पे आपका पहला पेपर जो आपका भौतिक शास्त्र होगा, यानी आपका फिजिक्स का पेपर, इसका मैं पूरा पेपर और आपका यहाँ पे पूरा इसका सोल्यूशन लेके आ चुका हूँ, ठीक है। तो देखिए आपको बता दूं, यहाँ पे आप, आपने मेरे पास पूरा पेपर मौजूद है और पूरा पेपर के साथ यहाँ पे आपके टोटल 22 क्वेश्चन है और 22 क्वेश्चन के बाद आपके इनके हर एक क्वेश्चन के आपको यहाँ पे आंसर भी मिलेगा, ठीक है। तो एक एक क्वेश्चन का आंसर मैं आपको देने वाला हूँ। टोटल आपके सभी क्वेश्चन के आंसर इस वीडियो पर आपको मिलेंगे। तो आपको यहाँ पे वीडियो में लास्ट तक बने रहना, क्योंकि हर एक क्वेश्चन का आपका मैं विथ आपका सोल्यूशन यहाँ पे आज प्रोवाइड करने वाला हूँ। तो पहला पार्ट आपका ऑलरेडी मैंने यहाँ पे ऑब्जेक्टिव का मैंने दे दिया है, ये आपका पार्ट सेकंड है। तो पार्ट सेकंड में क्वेश्चन नंबर 4 से हम देखने वाले हैं, क्योंकि 3 तक के आंसर हमने आपको बता दिया था, चौथे का भी बता दिया था, लेकिन एक बार फिर से आपका यहाँ पे एक वाक्य के उत्तर से चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। तो आपको यहाँ पे कुछ आपके निर्देश दिए गए हैं, ठीक है। तो निर्देश क्या है आप इसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। निर्देश आपके काम की चीज़ है, आप इसे जरूर एक बार रीड करिए। और आपका यहाँ पे देखिए आपका सही विकल्प आता है, तो आपको मैंने इनका आंसर दे दिया है। हम डायरेक्ट चलते हैं आपका क्वेश्चन नंबर कहाँ से, आपके क्वेश्चन नंबर 4 से, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 4 में आप 4 में आपका यहाँ पे आता है एक वाक्य में आपको उत्तर लिखना है, ठीक है। तो चलिए फटाफट यहाँ पे इनका आंसर देखते हैं। तो देखिए ये रहा आपका आंसर। आंसर क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे हो जाएगा, ओम के नियम के अनुसार किसी चालक में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा की प्रबलता चालक के सिरों पर लगाए गए विभवांतर के समानुपाती होता है। मतलब क्या होता है, जो जब कोई कोई चालक होता है तो उसमें आपका बहने वाला क्या होता है, आपका विद्युत धारा जो होता है उसके चालक के सिरों पर लगाए गए विभवांतर के बराबर होता है, यानी आपका समानुपाती होता है। देखिए अब यहाँ पे बात कर रहा है कि इसका विद्युत धारा का, तो विद्युत धारा आपका आई होता है, और क्या हो रहा है आपका यहाँ पे सिरों पर विभवांतर, तो समानुपाती क्या हो जाएगा आपका विभवांतर हो जाएगा। और जब आप यहाँ पे समानुपाती की जगह में आप क्या लेंगे, एक नियतांक लेंगे, तो आपका जैसे ही आप नियतांक लेंगे तो क्या होगा, देखिए आई आपका यहाँ पे आई बराबर लगेगा, और इसके जगह में आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, आपको I R, ठीक है, आई यानी आपका यहाँ पे सिंपल तरीके से देखिए आपको यहाँ पे समानुपाती लगाएंगे तो आपका यहाँ पे आंसर निकल करके आएगा आपका V बटे आर, यानी कि आपका V बराबर आपका I R, आपका सिंपल से आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। देखिए क्योंकि आपका V का मान जब निकलेगा ना तो I और आर का क्या होगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो सिंपल सा आपको आंसर आपको करना है। इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन क्या दिया है, चलिए आपको दिखाते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया गया है, आवेश के क्वांटीकरण से आप क्या तात्पर्य है, ठीक है। तो आवेश के क्वांटीकरण से आप क्या समझते हैं, चलिए आपको यहाँ पे इसका आंसर देते हैं। तो आपको यहाँ पे आवेश के क्वांटीकरण का आंसर आप देखना चाहें तो आपका आंसर ये मिल जाएगा। देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे सिंपल तरीके से आपका ये आवेश का क्वांटीकरण का आपका सूत्र होता है। पहले आपको इसको नहीं लिखना है, पहले आपको इसका परिभाषा लिखना है। क्या लिखना है, परिभाषा आपको लिखना है, मूल आवेश का मान एक इलेक्ट्रॉन पर किसके बराबर होता है आपका यहाँ पे, जिसका मान 1.6 आपका 10 के बराबर 19 कूलाम होता है। इसे ही कहते हैं, क्या कहते हैं आप, आवेश का क्वांटीकरण, जहां एन एक क्या होता है आपका पूर्णांक होता है, ठीक है। वन टू वन से लेकर आपका यहाँ पे अनंत तक जाएगा, यानी आपका जो यहाँ पे एन का मान होगा वो वन से स्टार्ट होगा और आपका ई आपका इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन का मान कितना होता है वन पॉइंट सिक्स टेन की पावर आपका यहाँ पे माइनस में नाइनटीन कूलाम आपका, ठीक है। चलिए यहाँ पे आवेश के क्वांटीकरण का आपका आंसर हो गया। अब इसके बाद आपका आंसर क्या होता है, आपका क्वेश्चन नंबर देखिए आपका यहाँ पे तीसरा हो चुका। चौथा क्वेश्चन आपका दिया गया यहाँ पे सिंपल तरीके से एक इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है। तो अभी आपने क्वांटीकरण पढ़ा तो उसमें आवेश कितना था, वन पॉइंट आपका सिक्स हुआ मल्टीप्लाई टेन की पावर माइनस आपका नाइनटीन और यहाँ पे आपको लिख देना है कूलाम, ठीक है। तो आपका वही होता है जो आपके आवेश के क्वांटीकरण में आपका ई का मान होता है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे इसका आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर पांचवा देखिए, लिखा है किरचॉफ का प्रथम नियम किसके संरक्षण पर आधारित है। तो आपको सिंपल तरीके से आंसर करना है, आवेश संरक्षण। क्या होगा आंसर इसका, आपका आंसर इसमें हो जाएगा आवेश और लिख दीजिएगा संरक्षण, ठीक है। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किरचॉफ का पहला नियम आपका जो होता है आवेश संरक्षण पर आधारित होता है। इसके बाद क्वेश्चन आपका यहाँ पे एम्पियर का परिपथी नियम क्या होता है, तो आपको चलिए इसका आंसर आपको बता देंगे, ठीक है। और साथ में पहले आप इसे देख लीजिए, किसी चालक के इलेक्ट्रॉन में अपवाह वेग की कोटि क्या होती है, तो इसका कोटि होता है टेन की पावर आपका माइनस फोर, ठीक है। और इसके वाला इसके अलावा आपका यहाँ पे एम एस आपका इनवर्स वन, ठीक है। आपका ये आंसर होता है, अच्छे से इसे याद करिएगा, कॉपी पर लिख लीजिए। और इसके बाद आपका लास्ट में आपका दिया गया कि धार, धार लंबे धारावाही तार पर चुंबकीय क्षेत्र में लगने वाला बल, ठीक है। तो लंबे धारावाही की बात कर रहा है, तो यानी आपका जो यहाँ पे क्या होगा, आपका एफ होगा, लगने लगने वाला आपके बल की बात कर रहा है, तो बल आपका यहाँ पे हो जाएगा आई, इसके बाद बी एल साइन थीटा, ठीक है। आपको सिंपल तरीके से आपको ये आंसर करना है, आप इसे लिख लीजिए। और इसके बाद आपके यहाँ पे छठे का आंसर एम्पियर का परिपथी नियम आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो चलिए आपको यहाँ पे एम्पियर का परिपथी नियम आपका यहाँ पे ये हो जाएगा, आपका आंसर ये रहा, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख लो, इस नियम के अनुसार निर्वात में किसी बंद परिपथ के लिए चुंबकीय क्षेत्र में आपका जो आपका यहाँ पे बी है, चुंबकीय क्षेत्र यानी बी आपका यहाँ पे रेखीय समाकलन उस पथ पर घिरी कुल धारा का आपका म्यू आपका नॉट या फिर म्यू जीरो गुना होता है, ठीक है। आप इसे पढ़ेंगे तो ये देखिए आपका यहाँ पे बी बराबर हो जाएगा डी एल और आपका म्यू नॉट आपका आई यहाँ पे आपका म्यू not आपका क्या है, आपका निर्वात की स्थिति है, ठीक है। चलिए आप इसे कर लीजिए। इसके बाद क्वेश्चन आता है आपका पांचवा नंबर, ठीक है। तो पांचवा क्वेश्चन क्या आता है, देखिए आपको बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन रख लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करिए, बहुत मेहनत करते हैं एक एक क्वेश्चन का आपको आंसर देना और साथ में ये क्वेश्चन आपको बताना, इनको समझाना तो इसके लिए आप एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए। जो भी छात्र यहाँ पे नया है फटाफट यहाँ पे सब्सक्राइब करिए। क्वेश्चन दिया है अनुगमन वेग से क्या तात्पर्य है, तो चलिए आपको अनुगमन वेग और श्रांति काल की परिभाषा आप खुद से को-, कोशिश करिए कि आप लिख लीजिए, क्योंकि आप भी तो पढ़ रहे हैं, आप भी तो मेहनत कर रहे हैं। हम आपको यहाँ पे अनुगमन वेग का आंसर चलिए आपको देते हैं। साथ में आपको यहाँ पे क्या दे देंगे, विद्युत धारा, आपको यहाँ पे क्वेश्चन नंबर छः का विद्युत विभव का परिभाषा और आपका इसका एसआई मात्रक और साथ में आपका विमेय सूत्र, ठीक है। और इसके अलावा चाहो तो आप यहाँ पे विद्युत धारिता का भी आपको परिभाषा दे देंगे, एसआई मात्रक और इसका आपका विमेय सूत्र दे देंगे, ठीक है। चलिए फटाफट इनके आंसर देखते हैं। तो इनका आंसर आपका यहाँ पे सिंपल तरीके से हो जाएगा, आपका ये होगा, देखिए तो यहाँ पे देखेंगे आप तो ये आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है। सबसे पहले आपको अनुगमन में यानी पांच का आंसर, तो जब किसी चालक में किसी सेल या बैटरी की सहायता से क्या होता है, विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है, तो चालक में उपस्थित आपका स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन एक निश्चित न्यूनतम वेग के वेग से गति करने लगते हैं और इस न्यूनतम वेग को ही आपका अनुगमन वेग करते हैं। देखिए कोई चालक है तो जब चालक में क्या होता है, सेल या बैटरी की सहायता से क्या करते हैं, विद्युत धारा हम प्रवाहित करते हैं। तो चालक में क्या होता है, एक आपका स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन होता है जो यहाँ पे आपका घूमता रहता है, ठीक है। तो जो घूमेगा उसका आपका यहाँ पे क्या होता है, जो आपका न्यूनतम वेग होगा उसे ही कहते हैं आपका अनुगमन वेग होता है, ठीक है। इसे वीडी से प्रदर्शित करते हैं। आपको सिंपल तरीके से आपको इसका आंसर करना है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर छः आपका इसमें था, श्रांतिकाल आपको लिख लेना है। क्वेश्चन नंबर छः में आपको यहाँ पे आपका वैद्युत विभव पूछा गया है, तो आंसर आपको यहाँ पे करना है अनंत से एकांक धनावेश को, कहाँ से, अनंत से, जैसे हम यहाँ से अनंत से ला रहे हैं कोई आपका विद्युत धारा, ठीक है, तो यहाँ पे जो है विद्युत क्षेत्र से आपको यहाँ पे लाने के लिए, बिंदु पर लाने के लिए जो आपका कार्य होता है, ठीक है, जो धन-, धनावेश हम लाते हैं प्लस को, तो वो आपका एकांक धनावेश को लाने में विद्युत क्षेत्र के किसी भी आपका बिंदु तक लाने में जो कार्य किया जाता है उसे कहते हैं यहाँ पे आपको वैद्युत विभव, ठीक है। तो इसका आपका यहाँ पे एसआई मात्रक क्या हो जाएगा, आपका एसआई मात्रक आपका यहाँ पे वोल्ट होता है, ठीक है, आप लिख लीजिएगा। और इसके बाद आपका यहाँ पे क्या होता है, इसका विमेय सूत्र, तो आपका इसका विमेय सूत्र होगा एम एल, क्या होगा, एम एल टी की पावर माइनस थ्री और आपका आई की पावर माइनस आपका वन, ठीक है, आपका ये आंसर करना है। इसके बाद देखिए उसके अथवा क्वेश्चन आपका विद्युत धारा की बात कर रहा है, ठीक है, छह की आपके अथवा का क्वेश्चन का आंसर, तो आपको विद्युत धारा क्या है, देखिए किसी चालक में जब क्या होता है विद्युत आवेश के रूप में उसमें क्या करना है, उसके समा सकने की आपको यहाँ पे कैपेसिटी को ही क्या कहते हैं, विद्युत धारिता, ठीक है। तो विद्युत धारिता क्या होता है, जब किसी आवेश को किसी चालक में हम क्या करते हैं, स्थिर करते हैं या स्टोर करते हैं, उसे कहते हैं विद्युत धारा। इसे सी से प्रदर्शित करते हैं। और आपको एक चीज़ बता दें, इसका आपका पूछा गया था, क्या पूछा गया है आपका, इसका मात्रक एसआई मात्रक क्या होता है आपका, इसका आपका फैरेड होता है, आप इसे याद कर लीजिएगा। और इसके बाद इसका आपका विमेय सूत्र क्या होता है, तो विमेय सूत्र आपका यहाँ पे होता है एम आपका इनवर्स वन, एल की पावर, देखिए इनवर्स न बोलना चाहे तो आप एम, आपकी इसकी पावर माइनस वन, एल की पावर माइनस टू, टी की पावर फोर और ए की पावर यानी एम्पियर की पावर आपका दो, ठीक है, आपको आंसर करना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका सातवां आता है, विद्युत क्षेत्र की आपको तीव्रता की परिभाषा पूछा गया है, तो आप इसे पहले देखिए, आपका यहाँ पे क्यू आवेश है प्लस क्यू, ठीक है, और आपका यहाँ पे क्यू नॉट है, ठीक है। आप सिंपल देखिए, आपका ये बल की दिशा है एफ, तो यहाँ पे विद्युत क्षेत्र में किसी बिंदु पर रखे गए परीक्षण आवेश, जैसे क्यू नॉट लिखा है, ठीक है, तो परीक्षण आवेश आपका यहाँ पे क्यू नॉट है, तो उस पर लगने वाले बल, आपको यहाँ पे जो बल आपका लग रहा है, आपको उस बिंदु की विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहलाती है। क्या कहलाती है? विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, यानी आपका ई बराबर आपका यहाँ पे एफ हो जाएगा। सिंपल तरीके से आपको यहाँ पे आंसर करना है। और इसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन दिखाते हैं पहले आठवें नंबर का। तो आठवें नंबर क्वेश्चन आपका क्या दिया गया है, यहाँ पे दिया गया है समविभव पृष्ठ से क्या तात्पर्य है। हमने आपको सात, आठ, सातवें का आंसर बता दिया दोनों का, इसका भी और इसका भी। क्वेश्चन आठवां दिया गया है समविभव पृष्ठ किसे कहते हैं, इसकी विशेषता, और साथ में आपको यहाँ पे किसी चालक की धारिता को प्रभावित करने वाले कारक, मैं आपको यहाँ पे अथवा सही दे रहा हूँ, ठीक है। चलिए इनके आंसर देखते हैं। तो इनका आंसर आपको जो यहाँ पे हो जाएगा, सिंपल तरीके से कुछ नहीं करना है आपको। यहाँ पे देखिए पहला आपको समविभव पृष्ठ क्या होता है, तो समविभव पृष्ठ आपका होता है, समविभव पृष्ठ उस पृष्ठ को कहते हैं जिसके प्रत्येक बिंदु पर विभव का मान क्या होता है, समान होता है। देखिए आपका ये समविभव पृष्ठ है और यहाँ पे आपका आपका केंद्र बिंदु है, इससे आपको यहाँ पे हर ओर आपका यहाँ पे क्या हो जा रहा है, आपका यहाँ पे एक आपका यहाँ पे विभव जो बात कर रहा है, इसे पूरी जगह पर आपका विभव, आपका इसका मान समान होगा, इसे कहते हैं आपका समविभव पृष्ठ होता है। और आपका इसका सूत्र देखना चाहे तो आपका यहाँ पे भी बराबर विभव बराबर क्या होता है, आपका यहाँ पे आपका एक बटे आपका फोर पाई एप्सिलॉन not के और क्यू बटे आर, ठीक है। आपको यहाँ पे आंसर याद करना है। और इसके आपको गुण पूछा गया है तो गुण आपको लिख देना है पहला कि समविभव पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर आपका यहाँ पे विभव का मान क्या होता है, समान होता है। और समविभव पृष्ठ में आपका एकांक धनावेश परीक्षण आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में कोई कार्य नहीं करना पड़ता है। इसके अलावा विद्युत क्षेत्र रेखाएं समविभव पृष्ठ के अवलंबित होती हैं और दो विभव समविभव पृष्ठ एक दूसरे को कभी नहीं काटती हैं, ठीक है। तो कभी नहीं काटेंगे क्योंकि देखिए आप एक इधर जाएगा, एक इधर जाएगा और एक इधर जाएगा, एक इधर, एक इधर और एक इधर, ठीक है। और ये अभी एक दूसरे को कभी काट नहीं सकते हैं, इसे कहते हैं आपका समविभव पृष्ठ कहते हैं। और इसके बाद देखिए आपका उसके अथवा क्वेश्चन पूछा गया है धारिता को, चालक की धारिता को प्रभावित करने वाले कारक तो तीन होते हैं। पहला आपका चालक का क्षेत्रफल होता है और चालक के निकट चालक की उपस्थिति, और तीसरा चालक की ओर आपका यहाँ पे माध्यम की प्रकृति, ठीक है। चलिए आपको इसको डिस्क्राइब करके बताते हैं। आपको यहाँ पे पहला क्या होता है, चालक का आकार। तो चालक का आकार बढ़ाने से क्या होता है, विभव का मान आपका घट जाता है, अतः धारिता क्या होता है आपका यहाँ पे बढ़ जाता है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे धारिता की बात करें तो सी बराबर क्या होता है आपका क्यू बटे आपका भी होता है, ठीक है। तो यदि आपका इसका मान क्या करेंगे, घटाएंगे, आपका कम होगा तो ऑलरेडी आपका यहाँ पे धारिता का मान क्या होगा, आपका बढ़ जाएगा। आपको इसे समझ कर चलना क्योंकि आपका यहाँ पे अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है, व्युत्क्रमानुपाती होता है, भी सी और सी के आपका भी जो आपका व्युत्क्रमानुपाती होता है, इसलिए एक घटेगा तो एक बढ़ेगा। और यहाँ पे आपका यहाँ पे जो क्यू आवेश का मान आपका यहाँ पे सिंपल सा आपका उतना ही रहेगा, ठीक है। चलिए इसके बाद चालक की उपस्थिति की बात कर रहा है तो आवेशी चालक के समीप अन्य चालक की उपस्थिति से क्या होता है, विभव आपका घट जाता है। यदि उसके समीप में कोई आपका यहाँ पे क्या होता है, आपका एक आपका चालक की उपस्थिति होती है तो वो क्या होता है, ऑलरेडी उसका विभव घट जाएगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। और इसके बाद देखिए तीसरा पॉइंट, चालक, चालक की ओर चारों ओर के माध्यम की बात कर रहा है, तो चालक के चारों ओर का माध्यम, कुचालक माध्यम की उपस्थिति में चालक का विभव क्या होता है, कम हो जाता है, इसलिए यहाँ पे आपका सुचालक होना चाहिए और जिससे धारिता क्या होती है आपका बढ़ जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे नौ आता है। क्वेश्चन नंबर नौ में आपका पूछा गया है परावैद्युत पदार्थ किसे कहते हैं, तो परावैद्युत पदार्थ वे होते हैं जो अपने में से आवेश को प्रवाहित नहीं होने देते हैं। क्या होते हैं, अपने में से आवेश प्रवाहित नहीं होने देते हैं, किंतु विद्युत प्रवाह को प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। उदाहरण के लिए मोम, कागज, लकड़ी आदि, ठीक है। आपको यहाँ पे ये आपके परावैद्युत के प्रकार हो गए, आपका ध्रुवीय परावैद्युत होता है और आपका यहाँ पे एक आपका होता है अध्रुवीय परावैद्युत होता है, ठीक है। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर नौ का देख लीजिए, और इसके बाद इसके अथवा क्वेश्चन पूछा गया है आपको संधारित क्या आपको बताना संधारित क्या है, तो भाई साहब किसी निकाय का इकाई वोल्ट विभवांतर पर लगाए गए आवेश तथा समा करने की क्षमता आपको यहाँ पे संधारित कहलाती है, ठीक है। आपको आंसर करना है और इसका आपको मात्रक क्या लिखना है, आपको यहाँ पे सी बराबर क्यू बटे आपका भी लिखना है, सिंपल सा, ठीक है। तो मात्रक आपका संधारित क्या होगा, धारितक आपका यहाँ पे, धारितक आपका सिंपल तरीके से आपको मात्रक बताइए क्या होगा, आपको जानता है क्या, आपको यहाँ पे हो जाएगा फैरेड, ठीक है। चलिए इसके बाद आपको क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे दसवां आता है, वैद्युत स्थितिज ऊर्जा। क्वेश्चन देख लीजिए आपको पहले पहले क्वेश्चन आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे क्वेश्चन आपका लिखा गया है क्वेश्चन नंबर दसवां, ठीक है। चलिए ये आपका हो गया दसवां, यहाँ पे लिखा गया है आपका विद्युत स्थितिज ऊर्जा। इसका आंसर आप खुद से करिएगा, हम आपको आंसर इसका दे रहे हैं। साथ में आपको यहाँ पे ग्यारहवा का आपका दोनों का आंसर विभव की सुग्राहिता बढ़ाने के लिए और इसके बाद शंट क्या है इसका आपको बताएंगे। चलिए आपको हम इनका आंसर दिखाते हैं। वीडियो पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को दिल से लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगती है आपको यहाँ पे हर एक क्वेश्चन को आपको तैयार करने में। तो आपका आंसर यहाँ पे ये हो जाएगा, ठीक है। आवेश के किसी निकाय में विद्युत स्थिति ऊर्जा उस कार्य के बराबर होता है जो उन आवेशों को अनंत से लाकर निकाय की रचना करने के लिए किया जाता है। आपको आंसर ये कर देना है। इसके बाद देखिए आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा, विभव मापी की सुग्राहिता कैसे बढ़ाई जाती है। तो देखिए आपको यहाँ पे आपको निम्न आपको यहाँ पे दिया गया प्राथमिक परिपथ में जुड़े संचायक सेल की विद्युत बल को कम करने पर भी का मान कम होने से विभव प्रवणता आपको यहाँ पे क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, जिससे विभव मापी की सुग्राहिता क्या हो जाएगी, आपका बढ़ जाएगी, ठीक है। तो सिंपल तरीके से आपको यहाँ पे जो होता है आपका के क्या होता है, आपका विभव प्रवणता होगा। तो यदि आपका ये कम आपका होगा तो सिंपल से आपका यहाँ पे व्युत्क्रमानुपाती है तो आपका ये बढ़ेगा, तो ये आपका प्लस में होगा तो ये आपका माइनस में होगा, ठीक है। चलिए इसके बाद सेकेंड में विद्युत मापी के तारों की लंबाई अधिक रखने पर एल का मान आपका बढ़ने से, देखिए एल का मान बढ़ेगा तो यहाँ पे क्या होगा, आपका के का मान ऑलरेडी कम होगा क्योंकि आपका व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो सिंपल से आपका यहाँ पे विभव प्रवणता आपका के कम हो जाएगी, जिससे विभव मापी की सुग्राह्यता बढ़ जाएगी। तो आपका जब ये होगा तो आपका यहाँ पे सुग्राह्यता इसका बढ़ जाएगा। और इसके बाद इसके अथवा क्वेश्चन शंट क्या है, बेरी बेरी आपका मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन आपका trimasik, अर्धवार्षिक और वार्षिक सभी के लिए यहाँ पे इसे अच्छे से याद करिएगा प्री बोर्ड के लिए, ठीक है। चलिए इसमें क्या लिखा है, शंट क्या है, इसका उपयोग लिखना है आपको। तो शंट एक कम प्रतिरोध का तार होता है जिसे धारा मापी की कुंडली पर आपका यहाँ पे समांतर क्रम में आपको जुड़ा जाता है। उपयोग क्या क्या है? धारा मापी में शंट लगाकर आमीटर में परावर्तित किया जाता है। दूसरा क्या होगा आपका इसका आपका उपयोग, आप चाहो तो यहाँ पे ठीक है, आपको उपयोगी पूछा गया है तो आप इतने करिए, और लाभ हानि चाहते हैं तो आप यहाँ पे कर लीजिएगा। तो हमने आपको यहाँ पे टोटल आपके 11 नंबर के क्वेश्चन तक के आंसर आपको हमने बता दिए है, और बाकी के आपके जो क्वेश्चन है यहाँ पे आपको इनके आंसर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा, जिससे आपको यहाँ पे पूरा आपका ए टू जेड आपका यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। आपका एक और पार्ट आएगा जिसमें एक से लेकर पूरे आपके लास्ट तक के आंसर रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत। वीडियो अच्छी लगे दिल से वीडियो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं।
अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे।